Indian News Analysis के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप सबके चहेते Tejas फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में। हमको पता है कि जब भी Tejas को लेकर के कोई अपडेट सामने आती है तो आप उसे काफ़ी दिलचस्पी के साथ सुनते हैं, लेकिन आज की यह अपडेट वाकई आपको काफ़ी ज़्यादा खुश कर सकती है क्योंकि Tejas को लेकर के खबर ही ऐसी है। दोस्तों, Tejas के जो क्रिटिक्स हैं वो लगातार Tejas पे ये आरोप लगाते रहते हैं कि अगर भारत का Tejas इतना ही ज़्यादा कैपेबल है तो भारत कभी इसे फ्रंट बॉर्डर्स पे तैनात क्यों नहीं करता? क्यों भारत आज भी अपने पुराने Mig 29 और Mirage 2000 जैसे जेट्स के भरोसे बैठा है? तो चलिए, आज आपकी ये मनोकामना पूरी हुई, क्योंकि भारतीय वायुसेना से जो अपडेट सामने आई है वो काफ़ी खुश करने वाली है। दरअसल भारतीय वायुसेना ने ये डिसाइड किया है कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की स्क्वाड्रन, जिसको हम स्क्वाड्रन 45 यानी Flying Daggers के नाम से जानते हैं, अब इन्हें Sulur एयरफोर्स स्टेशन से मूव करके eastern front पे तैनात किया जाएगा, ताकि China का जो हालिया एग्रेशन सामने आया है, जहां पर वो अपने जे इलेवन फाइटर एयरक्राफ्ट को लगातार स्क्रैम्बल कर रहे हैं भारत के बॉर्डर्स के नज़दीक, उसको काउंटर किया जा सके। और इसी वीडियो में हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि Tejas को डिप्लॉय करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं और भारतीय वायुसेना ऐसा क्यों कर रही है। आपको पता होना चाहिए कि अभी तक भारतीय वायुसेना इन इलाकों में अपने Mig 29 UPG और Mirage 2000 fighter aircraft को इस्तेमाल करती रही है ताकि China के इन एग्रेशन को काउंटर किया जा सके, क्योंकि ये दोनों जो एयरक्राफ्ट हैं ये माउंटेन वॉरफेयर में काफ़ी ज़्यादा कैपेबल हैं। भले ही आपको सुनने में ये अजीब लगे कि Mig 29 और China के एडवांस फाइटर्स का मुकाबला कैसे होगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जब पहाड़ी युद्ध की बात आती है तो भारतीय वायुसेना के ये जो दो प्लेटफॉर्म्स हैं ये सबसे ज़्यादा विश्वसनीय माने जाते हैं। इनफैक्ट नाइनटीन नाइनटी, उन्नीस सौ निन्यानवे के जो कारगिल युद्ध हुए थे उनमें भी भारतीय वायुसेना ने इन्हीं का इस्तेमाल किया था, क्योंकि ये कैपेबल एयरक्राफ्ट हैं। लेकिन फिर भी भारतीय वायुसेना ने इनके अलावा जो Rafale और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की फ्लीट है उनको भी डिप्लॉय करने का फैसला किया है, ताकि कोई भी जो पॉसिबल मिस एडवेंचर है चीन की तरफ से उसको काउंटर किया जा सके। दोस्तों, Tejas को लेकर के हमेशा एक सवाल उठता रहा कि क्या वाकई Tejas यहाँ के एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर पे ऑपरेट किए जा सकेंगे, और आपने भी सुना होगा काफ़ी लोग ऐसी बात करते भी हैं। तो उनको हम बता दें कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट ने अपने विंटर ट्रायल्स के दौरान तकरीबन माइनस पंद्रह डिग्री सेल्सियस का जो एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर था उसमें अपनी कैपेबिलिटी को डेमोन्स्ट्रेट किया, और ना सिर्फ डेमोन्स्ट्रेट किया बल्कि एक काफ़ी अच्छे एयरक्राफ्ट की तरह से वहाँ पर बिहेव भी किया। यानी Tejas पूरी तरीके से कैपेबल है इस प्रकार की सिचुएशंस को हैंडल करने के लिए, और आसानी से भारतीय वायुसेना Ladakh जैसे जो इलाके हैं वहाँ पर Tejas का इस्तेमाल कर सकती है। और आपको आने वाले समय में ये भी देखने को मिलेगा कि जो देसी फाइटर एयरक्राफ्ट हैं वो वहाँ पर बड़ी संख्या में डिप्लॉय किए जा सकते हैं। तो अब बड़ा सवाल कि भारतीय वायुसेना ऐसा क्यों कर रही है, इसके पीछे के क्या कारण हो सकते हैं। खैर, ये जो मैं कारण आपको बताने जा रहा हूँ ये मेरे पर्सनल अनुभव पर आधारित हैं, मेरे पर्सनल अनुमान पर आधारित है और मैं गलत हो सकता हूँ।
दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि एक मीडियम वेट फाइटर या एक हैवी फाइटर की तुलना में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को उड़ाने का जो खर्च है वो काफ़ी कम होता है। दूसरी बात, MiG 29 UPG हो या Mirage 2000 हो, अगर इनको रेगुलर बेसिस में उड़ाया जाएगा तो जाहिर सी बात है कि एयरक्राफ्ट में जो फटिग है वो ज़्यादा देखने को मिलेगा। और इस प्रकार अगर वैरायटी ऑफ एयरक्राफ्ट वहाँ पर तैनात किए जाएंगे तो इससे ये होगा कि भारतीय वायुसेना आराम से इनको ऑपरेट भी कर सकेगी। और अगला सबसे बड़ा रीज़न कि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हर तरीके से एक सक्षम एयरक्राफ्ट है। इसमें बियॉन्ड विजुअल रेंज की मिसाइल्स भी हैं, इसमें विद इन विजुअल रेंज की मिसाइल्स भी हैं और ये हर प्रकार के वेपन पेलोड को कैरी कर सकता है। छोटे होने का इसका फ़ायदा भी मिलेगा क्योंकि ये एक्सट्रीमली मैन्यूवरेबल होगा और इसकी एजिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा होगी। और Tejas के रडार भी काफ़ी पावरफुल हैं क्योंकि Tejas में ऐसा रडार्स का इस्तेमाल किया जाता है जो कि एनिमी एयरक्राफ्ट को डिटेक्ट भी कर सकता है और उन पर हमला भी कर सकता है। तो यही कारण है कि भारतीय वायुसेना Rafale जैसे घातक एयरक्राफ्ट के साथ जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट Tejas है इनको भी डिप्लॉय कर रही है। और माना जा रहा है कि आने वाले समय में जब 2024 से Tejas मार्क वन ए की फ्लीट आनी शुरू हो जाएगी तो क्रमशः MiG 21 को रिटायर किया जाएगा और इन्हीं एयरक्राफ्ट को जो फॉरवर्ड बेसिस हैं वहाँ पर तैनात किया जाएगा। हालांकि अभी भी भारतीय वायुसेना ने अपने MiG 29, Mirage 2000, Rafale और सुखोई को वहाँ पर तैनात करके रखा है। और भारतीय वायुसेना ऐसा भी नहीं है कि चीन का जवाब नहीं दे रही है। जितना नज़दीक चीन आता है भारतीय वायु भारत के border के पास, उतने ही नज़दीक भारत के जहाज़ भी जाया करते हैं, यानी बराबर चीन को उसी की भाषा में जवाब दिया जा रहा है। और चीन की जो विस्तारवादी नीति है उसके बारे में तो आप सभी को अच्छे से पता ही है कि जिन जिन देशों के साथ चीन अपनी सीमाओं को साझा करता है, चीन की ये हमेशा से हरकत रही है उकसावे वाली कार्रवाई की। फिर चाहे आप जापान को ले लीजिए, फिलीपींस को ले लीजिए या फिर भारत को ही देख लीजिए, चीन सबके साथ उकसावे वाली कार्रवाई करता है और चीन को उसी की भाषा में जवाब देना अब ज़रूरी है। इसीलिए भारतीय वायुसेना ये सारे कदमों को उठा रही है। तो फिलहाल के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।